दोस्तों, मैंने रियल लाइफ में इतने बिजनेस और स्टार्टअप्स किए हैं कि जनरली टीवी पर इनके बारे में शोज देखना मैं पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन कुछ दिनों पहले फैमिली के साथ मैंने Shark Tank देख लिया टीवी पर और पता चला अरे Shark Tank में तो ये बंदे भी हैं, ये महाशय को तो हम भी अपना startup किसी ज़माने में पिच कर चुके हैं। लेकिन छोड़िए, वो पुरानी बोरिंग डिटेल्स है। Shark Tank में कई सारी ऐसे बिजनेस की टर्म्स थी, कई सारी ऐसी बातें थी जो मैंने सोचा कि हर किसी को अच्छे से समझना ज़रूरी है। तो आज हम Shark Tank के अलग-अलग टर्म्स को समझेंगे और तीन ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो उस टीवी शो पर भी आपको नहीं बताया जाता है fundraising के बारे में। एक फन फैक्ट मैं आपको और बताता हूँ, Shark Tank टीवी शो में इंदौर से जो हमारे भाई आए थे स्टेज डॉट इन वाले, जो स्टेज ओटीटी प्लेटफॉर्म चला रहे हैं, मैं 2019 में उनके दफ्तर गया था और उनके दफ्तर में जाकर उनकी टीम को मिला था, उनकी स्टोरी सुनी थी और बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ था। और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि वो भी Shark Tank पर आए थे और उन्हें funding मिली। सो, इसी बात पर चलो शुरू करते हैं, समझते हैं कि जब एक startup बनता है, एक कंपनी बनती है तो क्या प्रोसेस होता है, क्या अलग-अलग टर्म्स है जो आप Shark Tank में सुनते हैं और उसका सही मतलब नहीं समझ पाते हैं। शुरुआत करते हैं पहले टर्म्स के साथ जो है Equity Split. अब समझिए कि हमने साथ में मिलकर तीन दोस्तों ने एक बिजनेस शुरू किया। ये बिजनेस जो है स्मार्ट वॉचेस बनाने का है, इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने का है। सो, इस बिजनेस में अब हम हैं तीन लोग। तो जब कंपनी बनेगी, समझो कंपनी में है हजार शेयर्स, सो किसको कितने शेयर्स मिलेंगे, किसका भागीदारी कितना होगा इस बिजनेस में, उसे कहते हैं Equity Split. ये Equity Split होता है फाउंडर्स के बीच में, जो कंपनी चालू कर रहे हैं उनके बीच में। Equity Split फाउंडर्स के बीच में बराबर का भी हो सकता है, लेकिन अक्सर ये Equity Split जो है वो बराबर का नहीं होता है। और वो कैसे निगोशिएट होता है, कैसे आपस में उसकी बातचीत होती है, मैं आपको उसका एक रियल टेस्ट देता हूँ। देख दोस्त, इन्वेस्टर मैंने तैयार कर लिया है, जल्दी से कंपनी फॉर्म करते हैं, funding उठाते हैं, धंधा चालू करते हैं।
लेकिन Equity Split क्या होगा? किसको कितने शेयर मिलेंगे?
बहुत सिंपल, आधा तेरा आधा मेरा।
अरे इस हिसाब से तो हम दोनों के पच्चीस पच्चीस परसेंट आएंगे, मैं तो सीनियर हूँ इसका।
चलो ठीक है, मेरा 48 तुम्हारा 52।
नहीं यार, ये तो अभी भी कम लग रहा है।
हम्म, नहीं यार।
देख ब्रो, कॉलेज में तुम्हारा सीनियर कौन था?
आप।
बिजनेस आइडिया किसका है?
आपका।
आपका।
funding कौन ला रहा है?
आप।
आप।
टीवीएफ पिक्चर्स में जीतू को पावर टेबल पर रख के funding लाना किसने सिखाया?
आपने।
आपने।
तो फिर फाइनल बता रहा हूं, सुन लो। 40 मेरा, 32 तेरा, 28 तेरा, काम चालू करते।
मजा आया देखकर कैसे हो रहा था Equity नेगोशिएशन फाउंडर्स के बीच में। अब फाउंडर्स के बाद समझो इन्वेस्टर भी कोई आ गया, आप गए इन्वेस्टर के पास, आप गए शार्क के पास और आपने शार्क को कहा कि आप मुझे दे दीजिए दो करोड़ रुपए और मैं आपको दे दूंगा कंपनी का बीस परसेंट। तो कंपनी का Valuation कितना हो गया? दस करोड़ रुपए। दस करोड़ रुपए के Valuation पे आपने दो करोड़ रुपए लिए तो उन्हें मिला बीस परसेंट। लेकिन शार्क ने आपको पूछ लिया कि आपका प्री मनी Valuation क्या है और पोस्ट मनी क्या है। आप बोलेंगे ये प्री मनी और पोस्ट मनी क्या होता है? तो जब भी Valuation की बात होती है, एक होता है प्री मनी Valuation, एक होता है पोस्ट मनी Valuation. सो इसे भी समझ लेते हैं। मान लो मैं आपको ये वॉलेट बेच रहा हूं। ये वॉलेट जो है दुनिया का सबसे स्लिम वॉलेट है और है हज़ार रुपये का। तो आप ये वॉलेट खरीद रहे हैं हज़ार रुपये में, सही बात है, समझ गए। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूं कि इस हज़ार रुपये के वॉलेट में ये पाँच सौ रुपये का नोट मैं लेकर अब ऐड कर देता हूं तो आपको मिलेगा वॉलेट और पाँच सौ रुपये। सो इस वॉलेट की कीमत क्या हो गई? पंद्रह सौ रुपये। इसी तरह यह है आपकी कंपनी। आप कह रहे हो इस कंपनी की कुछ वैल्यू है, आप इसमें पैसे लगाओ। तो इन्वेस्टर आता है, बोलता है ठीक है मैं पैसे लगा देता हूं आपकी कंपनी में। और कंपनी में पैसे जब चले गए तब कंपनी की वैल्यू पैसे आने की वजह से बढ़ गई, क्योंकि किसी भी चीज़ में आप कोई एक अमाउंट जोड़ दो तो उतने अमाउंट से तो उसकी वैल्यू बढ़ गई ना। तो जब मैं कह रहा हूं कि मैं दस करोड़ के Valuation पर आपको बीस परसेंट दे रहा हूं और दो करोड़ रुपए आपसे funding ले रहा हूं, इसका मतलब ये हुआ कि मेरा प्री मनी Valuation है आठ करोड़, आज मेरा Valuation है आठ करोड़। आप उस पर जो है मुझे दे रहे हो दो करोड़ रुपए और बीस परसेंट ले रहे हो, तो पोस्ट मनी Valuation जो हो गया दस करोड़ का हो गया। funding होने के बाद Valuation हो गई दस करोड़ रुपए की। अब यहां पर जो है एक चीज जो होती है वो ये है कि आप सोचते हो कि इन्वेस्टर को जो है मुझे अपने बीस परसेंट शेयर्स देने हैं और दो करोड़ रुपए लेने हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। देखिए, कंपनी अपने आप में एक एंटिटी होती है। कंपनी, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जिसे कहते हैं, कंपनीज एक्ट नाम का एक पूरा लॉ है जो इसे गवर्न करता है और इसे मैनेज करने के बहुत सारे रूल्स होते हैं। तो उसमें से एक बात यह है कि कंपनी अपने आप में एक एंटिटी होता है, एक तरह से कंपनी अपने आप में एक पर्सन होता है। ये जो कंपनी है उसके शेयर्स होते हैं, उसके हिस्से होते हैं, हर हिस्से को बोलते हैं एक शेयर। तो आपकी कंपनी में मान लीजिए हजार शेयर है और आप तीन पार्टनर्स हैं जिनके बीच में ये हजार शेयर इस वक्त बटा हुआ है।
अब इन्वेस्टर आके जब दो करोड़ रुपए दे रहा है, इन्वेस्टर कंपनी में शेयर चाहता है, तो आज शेयर्स जो है हज़ार है, आप कहेंगे कि हम 200 शेयर्स जो है इन्वेस्टर को ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पर दो गड़बड़ हो गई कि शेयर्स आपके नाम पर थे, आपने दे दिए इन्वेस्टर को, तो इन्वेस्टर पैसे आपको दे रहा है, लेकिन इन्वेस्टर चाहता क्या था यहाँ पर? इन्वेस्टर चाहता था कि ये पैसे जो है कंपनी में लगे, कंपनी के ग्रोथ के लिए। ये पैसे अगर आपके पास आ गए तो वो आपके पैसे हुए, इसका मतलब कि कंपनी में आपने अपना हिस्सा बेच दिया, लेकिन आप कंपनी में अपना हिस्सा नहीं बेच रहे हैं, कंपनी में नया पैसा लेकर आना चाहते हैं आप, जिससे कि कंपनी ग्रो करे, कंपनी उस पैसे का निवेश करे अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए। सो यहाँ पर क्या होगा कि जब आपके पास हज़ार शेयर्स है तो Equity डाइल्यूशन कैलकुलेटर लगाएंगे आप इसके ऊपर और आप पाएंगे कि आप 250 नए शेयर्स इश्यू करेंगे कंपनी में से इन्वेस्टर को। 250 नए शेयर्स जब इन्वेस्टर को मिल जाएंगे तब कंपनी में टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हज़ार से बढ़ के 1250 हो जाएंगे। अब आपके पास वही हज़ार शेयर है तीन फाउंडर्स के पास, लेकिन टोटल शेयर्स बढ़ गए, 1250 हो गए। 250 शेयर्स के बदले में कंपनी को 2 करोड़ रुपए मिल गए इन्वेस्टर से। अब अगर आप गणित लगाएंगे तो 1250 में से 250 शेयर्स जो है होते हैं 20%, तो 20% शेयर्स मिल गए इन्वेस्टर को, कंपनी में 2 करोड़ रुपए आ गए, आपके कंपनी की वैल्यू बढ़ गई और सब कुछ एकदम मस्त। नहीं, चलो चलिए कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज को भी समझते हैं अगले टर्म में। अगला शब्द जो आप कई बार सुनते हैं वो है रनवे। आपका रनवे क्या है? रनवे मैं थोड़ी कोई एरोप्लेन हूं। देखिए रनवे जो है एक और टेक्निकल शब्द होता है जो इन्वेस्टर अक्सर पूछता है कि आपका रनवे क्या है या आपका बर्न रेट क्या है, ये क्या चीज होती है। तो देखिए मैं आपको समझाता हूं। अगर मेरी कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है, उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आ रहे हैं, बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रहा है, तो क्या मैं इन्वेस्टर के पास पैसे मांगने जाऊंगा? नहीं ना। मुझे इस वक्त कैपिटल इन्वेस्ट करने के लिए कुछ पैसों की ज़रूरत है। समझिए कि मैं कोई कैब कंपनी हूँ, कस्टमर्स को डिस्काउंट दे के कस्टमर्स को ला रहा हूँ, ड्राइवर्स को इंसेंटिव दे के ड्राइवर्स को ला रहा हूँ, तो मैं आज खर्चा कर रहा हूँ ये सोचकर कि फ्यूचर में पैसा कमाऊंगा, मतलब आज मैं लॉस कर रहा हूँ। सो, जब हम बात करते हैं रनवे या बर्न रेट की, तो उसका मतलब ये है कि आज आपकी कंपनी कितने टाइम तक चल सकती है बिना एडिशनल पैसे मार्केट से उठाए। तो समझिए कि आपकी कंपनी महीने का 5 लाख रुपया खर्चा करती है कंपनी चलाने के लिए और उसके सामने कमाती है 3 लाख रुपए।
तो आपका हर महीने जो है वो कितने का डेफिसिट आ रहा है या कितने पैसे आपके जा रहे हैं बाहर? दो लाख रुपए। तो आपका बर्न रेट जो है, आज आप कमा रहे हो तीन, खर्च कर रहे हो पांच, तो आपका आज बर्न रेट हो गया दो लाख का, कि मैं हर महीने जला रहा हूं दो लाख रुपए ये बिजनेस बनाने के लिए। और अगर आपके पास बैंक में है सिर्फ बारह लाख रुपए, तो आपका रनवे कितना हुआ? छः महीने का। हर महीने दो लाख रुपए आप इसी तरह खर्चा करते रहे तो छः महीने में आपके पैसे जल जाएंगे। सो इन्वेस्टर्स कई बार जानना चाहते हैं कि आपका रनवे क्या है, आपका बर्न रेट क्या है, उनसे पैसे उठाने के बाद आपका रनवे कितना बढ़ जाएगा और आपका बर्न रेट कितना बढ़ेगा, क्योंकि उनसे पैसे लेकर आप और खर्च करने लगेंगे। और कई बार आप पाएंगे कि हमारे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, startup फाउंडर्स हैं, वो सारा पैसा जो है जला देते हैं और कंपनी बंद हो जाती है। न्यूज़ आर्टिकल तो आप पढ़ते ही हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि बर्न रेट नाम की चीज़ होती है और रनवे घटता जाता है जैसे कि टाइम आगे बढ़ता है। स्टार्टअप्स के अकाउंटिंग फ्रॉड और स्टार्टअप्स के बहुत सारे क्रिटिसिज्म होते हैं कि ये एक रुपया कमाने के लिए इतना सारा खर्चा करता है। ऐसे कई सारी चीज़ें हम न्यूज़ में पढ़ते हैं और बड़ा मज़ा आता है हमें, हम तो पॉपकॉर्न निकाल के भैया न्यूज़ में पढ़ लेते हैं। लेकिन जब एक startup जाता है इन्वेस्टर के पास और उसे दिखाना होता है कि मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ, तो वो क्या स्टोरी बेचता है? उस स्टोरी को बेचने के लिए एक बहुत ही इनफेमस टर्म है ई कॉमर्स मार्केट का, जो है GMV। आपका GMV क्या होता है? GMV का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू। और ये GMV कैसे कैलकुलेट होता है, चलिए हमारे ही एंटरप्रेन्योर भाई को जाके पूछ लेते हैं। GMV स्टार्टअप्स अक्सर अलग अलग फंडे पेलते हैं इन्वेस्टर्स को पैसे लेने के लिए। GMV उनमें से एक है। GMV मार्केट प्लेस बिजनेसेस पर अप्लाई होता है। मार्केट प्लेस मतलब यहाँ सेलर्स है, यहाँ बायर्स है, आप एक मार्केट प्लेस चला रहे हो जैसे कि ईबे, कुछ केसेस में अमेजॉन और फ्लिपकार्ट भी। सो इस मार्केट प्लेस में समझो कि आप टी शर्ट्स, जीन्स ये सारे आइटम बेच रहे हो और आप सेल्स कर रहे हो दस करोड़ रुपए का। इस दस करोड़ रुपए पे सेलर से आप लेते हो दस परसेंट कमीशन, तो आपको मिलते हैं एक करोड़ रुपए। तो आप इन्वेस्टर के पास जाओगे, बोलेंगे मैं एक करोड़ रुपए कमा रहा हूँ, तो कम लगता है। तो आप क्या करेंगे, आप कहेंगे मेरा GMV है दस करोड़, तो नंबर बड़ा लगता है। अब इसमें लोग स्कीम कैसी लगाते हैं कि हज़ार रुपए का आइटम था, पचास परसेंट डिस्काउंट पे मैंने बेचा, तो धंधा हुआ दस करोड़ का, लेकिन एमआरपी थी बीस करोड़, तो ठीक है मेरा GMV है बीस करोड़, उसके ऊपर पचास परसेंट डिस्काउंट जिस पे ट्रांजैक्शन हो गया।
अब आप सोचते हो कि इसको और भी बढ़ाना है तो अब और कुछ स्कीम लगाते हो, पेपर पे अपना टर्नओवर ज़्यादा दिखाते हो और कहते हो कि GMV ज़्यादा है। स्मार्ट इन्वेस्टर्स इसे पकड़ भी लेते हैं, लेकिन सिंपली पुट GMV मतलब बायर्स और सेलर्स ने आपके मार्केट प्लेस पर कितने का बिजनेस किया, उसे जोड़ के आप अपना GMV का फिगर लगाते हो। Shark Tank में GMV को लेकर एक कंफ्यूजन मैंने देखा था, वो था कि किसी ने कहा कि हमें जो है कुछ इतने लाख का सेल होता है और इसके ऊपर जो है जीएसटी अलग से मिलता है, तो हमारा टर्नओवर इतना हो गया कि समझो 40 लाख का हम सेल कर रहे हैं या 50 लाख का हम सेल कर रहे हैं, इसके ऊपर जीएसटी हो गए 9 लाख, तो 59 लाख का मेरा टर्नओवर है। लेकिन देखिए, जब भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो उसके ऊपर जो जीएसटी लगता है, इनडायरेक्ट टैक्स लगते हैं, 18% जीएसटी हो, 12% हो, 24% हो, 28% हो, जो भी है, वो आपके टर्नओवर में काउंट नहीं होता अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से। तो अगर आपने हज़ार रुपये का माल बेचा और उसके ऊपर एक सौ अस्सी रुपया जीएसटी लिया, तो एक सौ अस्सी रुपया टर्नओवर का पार्ट नहीं है, वो तो लेकर आपने गवर्नमेंट को दिया है, आपका टर्नओवर सिर्फ हज़ार का है। तो ये चीज़ भी आप समझिए, जीएसटी आपके टर्नओवर का जनरली पार्ट नहीं होता है, उसे आइडियली GMV में भी काउंट नहीं करना चाहिए। सो समझ गए आप ये GMV का फंडा क्या है कि भैया नंबर बड़ा दिखाओ, Valuation बनाओ, funding ले लो। GMV एक तरह से एक रियल मैट्रिक भी है, लेकिन अगला जो हमारा मैट्रिक है GMV, जैसे ही आप इन्वेस्टर को बोलेंगे, एक समझदार इन्वेस्टर आपसे पूछेगा आपका यूनिट इकोनॉमिक्स क्या है, यूनिट इकोनॉमिक्स बताओ। अगर कोई ट्रेडिशनल दुकान हो मेरी, जहां पर आप आ रहे हो, च्यवनप्राश का डब्बा खरीद रहे हो, दो सौ रुपये का डब्बा है, मैंने लिया था एक सौ अस्सी में, तो बड़ा सिंपल है, मेरा यूनिट इकोनॉमिक्स क्या हो गया, एक सौ अस्सी रुपये का खरीदा, दो सौ का बेचा, बीस रुपये मैंने ग्रॉस मार्जिन कमाए। महीने के एंड में जो टोटल कमाई हुई उसमें फिर मैं अपना रेंट वगैरह, अपने डिलीवरी बॉय का खर्चा सब निकाल लूँगा, तो मेरा नेट प्रॉफिट आ जाएगा, नेट मार्जिन पता चल जाएगा। लेकिन स्टार्टअप्स इतनी ईजी नहीं होती। स्टार्टअप्स में जो एक टर्म और आ जाता है वो है लाइफ टाइम वैल्यू, कि अगर एक कस्टमर आज मेरे पास आया तो उसका लाइफ टाइम वैल्यू क्या है, मैं अपना कॉस्ट जो है उससे एसोसिएट करूंगा। ट्रेडिशनल मार्केट में भी ऐसा होता है, जैसे कि credit card company. Credit card company आपको अक्वायर करने के लिए पाँच परसेंट कैश बैक, दस परसेंट कैश बैक, नया क्रेडिट कार्ड लो तो आपको ढाई हज़ार रुपये दे देंगे, बहुत सारी चीज़ें करती है ऐसी। वो क्यों करती है? क्योंकि आज आप आ जाओ, आज वो आप पर खर्च कर रही है आपको अक्वायर करने के लिए, लेकिन उन्हें पता है आप अगले अठारह महीने में इतने लोन लेने वाले हो, इतने ई एम आई भरने वाले हो और इतने ई एम आई भरना भूल जाओगे और वो चार्जेस लगा लगा के आपसे पैसा कमा लेंगे। तो ऐसा ही स्टार्टअप्स भी जो है अपने मुर्गियों का फार्म बनाते हैं और लाइफ टाइम वैल्यू निकालते हैं कस्टमर का। आज मैं अपनी टैक्सी की कंपनी चालू करूंगा, मैं ड्राइवर्स को लेके आऊँगा, उस पर मैं कुछ खर्चा करूंगा, मैं कस्टमर्स को लेकर आऊँगा, उनको लाने के लिए मैं कुछ खर्चा करूंगा, डिस्काउंट्स देकर या प्रमोशंस करके या कुछ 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 करके।
और फिर जो है वो कस्टमर मेरे साथ रहेगा अगले एक साल तक। एक साल में मैं उस कस्टमर से इतने पैसे कमाऊंगा, या दो साल तक वो कस्टमर मेरे पास रहेगा तो मैं उससे इतने पैसे कमाऊंगा कि ये सब जो मैंने खर्च किया सब छोटा लगेगा। तो चलो जल्दी से funding दे दो मुझे। अगर नंबर्स के साथ एग्जांपल देखें तो समझिए कि आपको एक कैब कंपनी ने, टैक्सी कंपनी ने आपको दिया सौ रुपये ऑफ कि आप हमारा राइड लीजिए फ्री में, आपका सौ रुपया ऑफ कर देता हूं मैं। और वो टैक्सी कंपनी कहती है कि ग्रेट, मैंने कुछ प्रमोशन किया, ये किया, वो किया, टोटल मैंने तीन सौ रुपया खर्चा कर दिया इस कस्टमर को अपने ऐप पर लाने के लिए। ये अमाउंट हज़ार भी हो सकता है, दो हज़ार भी हो सकता है। अब ये कंपनी कैलकुलेशन करेगी कि आप महीने में तीन सौ तीन सौ रुपये के दस राइड्स लोगे मेरी टैक्सी में, तो आप महीने का तीन हज़ार रुपया मेरे पास खर्चा करोगे। और आप में से कुछ लोग जो है चार महीने बाद ऐप यूज़ करना बंद कर देंगे, कुछ लोग दो साल बाद ऐप यूज़ करना बंद कर देंगे, कुछ लंबे समय तक टिके रहेंगे। तो एवरेज मिला लो कि एक कस्टमर जो है मेरे पास रहेगा पंद्रह महीने के लिए। सो पंद्रह महीने तक आप तीन हज़ार रुपया हर महीने उनके साथ खर्चा करोगे, कोई कम कोई ज़्यादा, एवरेज की बात कर रहा हूँ, तो आप पैंतालीस हज़ार रुपये का जो है टोटल खर्चा करोगे इस कैब कंपनी में। सो अब जो है इस कंपनी का गणित बन गया कि पैंतालीस हज़ार रुपये पर मैं ड्राइवर से कमीशन लूँगा बीस परसेंट, तो मेरी कमाई हो जाएगी नौ हज़ार रुपये। और नौ हज़ार में से आपको अक्वायर करने के लिए तीन सौ, पाँच सौ, हज़ार मैंने जितना भी खर्चा किया था वो मेरा कॉस्ट हो गया। तो अठारह महीने बाद या पंद्रह महीने बाद आपका लाइफ टाइम वैल्यू इतना ज़्यादा है कि मैं आज ये खर्चा कर देता हूँ हज़ार रुपये आपको अक्वायर करने के लिए, ड्राइवर लाने के लिए भी हज़ार रुपये और डाल देता हूँ, कस्टमर सपोर्ट का खर्चा कर देता हूँ, लेकिन आप मेरे साथ पंद्रह महीने बने रहोगे तो मालामाल, बहुत पैसे कमा लूँगा मैं आपसे। ऐसे कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस करके यूनिट इकोनॉमिक्स निकाला जाता है कि चलो कस्टमर का लाइफ टाइम वैल्यू पहले हम समझ लेते हैं। ये एक थीसिस होता है, हाइपोथेसिस होता है, इसमें अजम्पशंस होते हैं बहुत सारे, और फिर हम इन्वेस्टर को बताते हैं कि देखिए मेरे यूनिट इकोनॉमिक्स को आप समझिए लाइफ टाइम वैल्यू के लेंस से। तो च्यवनप्राश बेचने वाले अंकल कह रहे हैं एक सौ अस्सी और दो सौ रुपया, क्लियर सामने ही गणित है। आप कह रहे हो मैंने तीन हज़ार रुपये आज खर्च कर दिया अलग अलग चीज़ में, फ्यूचर में नौ हज़ार रुपये कमाऊंगा, छः हज़ार का प्रॉफिट, Valuation सौ करोड़। एक चीज़ और जो होती है स्टार्टअप्स में वो होती है ESOP, employee stock option programme. ये ESOP क्या होता है, ये ऑप्शंस क्या होते हैं? देखिए हम तीन लोगों ने मिलकर कंपनी चालू तो कर ली, लेकिन अब हमें मिले ये महाशय, ये हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, कॉलेज में हमारे सीनियर थे, बहुत ही अच्छी कंपनी में बड़ी पोस्ट में जॉब कर रहे हैं, और हम इनके पास जा रहे हैं और बोल रहे हैं जी वेलकम, लॉन्ग टाइम, कितने साल हो गए कॉलेज को, आपकी छत्र छाया में तो हम कॉलेज में आगे बढ़े हैं, लेकिन आज बड़ी खुशी हो रही है आपके साथ काम करने का लग रहा है मौका मिलेगा। अपनी कंपनी बहुत ही बढ़िया कर रही है, कंपनी ने उठाया है भैया अच्छा खासा funding, अभी ग्रोथ पे चल रहे हैं हम, बस अगर कृपा रही ऊपर वाले की तो बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी। एक प्रॉब्लम है बस, टेक में फटी हुई है। अब टेक में आपसे ज़्यादा तो किसी पहलवान को हम जानते नहीं है, तो भाई आप आ जाइए, टेक संभाल लीजिए हमारा। तो क्या बोलते हो ब्रो, लेट्स डू इट.
रुक जाओ रुक जाओ, अपनी गदा अपने पास रखो।
ओके,
अरे भाई, मैं अपनी एमएनसी की जॉब छोड़ के तुम्हारी छोटी सी startup में आ जाऊं? तुम्हारे पास सौ परसेंट Equity और मैं सैलरी पे काम करूंगा, ऐसे कैसे? और उसके ऊपर अभी भी तुम मैकडोनल्ड्स की कॉफ़ी पीते हो, मैं तो स्टारबक्स के नीचे नहीं उतरता भैया।
देखो भैया, बात ऐसी है कि कंपनी में है हज़ार शेयर्स, लेकिन हज़ार शेयर्स में से पूरे सौ शेयर्स हमने एक पूल में डाले हैं जिसे कहते हैं एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान। आज कंपनी का वैल्यू है दस करोड़, तो ये जो स्टॉक ऑप्शन प्लान में जितने भी सौ शेयर्स हैं उनका वैल्यू है एक करोड़। अगर कंपनी बन गई यूनिकॉर्न और हो गई आठ हज़ार करोड़ की, तो इसका वैल्यू कितना हो गया? आठ सौ करोड़। ESOP का वैल्यू लगभग आठ सौ करोड़ हो जाएगा। तो इस आठ सौ करोड़ के शेयर्स को हम एम्प्लॉयज़ में दे रहे हैं, आपके जैसे सीनियर हायर्स को दे रहे हैं। अब आप सोचो, थोड़ी सी सैलरी कट करके आपको आना है, अच्छा काम करना है, अच्छे लोगों के साथ काम करना है और आपको मिलेंगे शेयर्स कंपनी में, और इन शेयर्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। यह है ESOP प्लान।
अच्छा, कितने शेयर्स मिल रहे हैं मुझे?
अब की ना आपने पते की बात, बताता हूँ, सारे डिटेल्स देता हूँ, लेकिन एक बात पहले ही जान लो, मैकडॉनल्ड्स की कॉफ़ी स्टारबक्स से बेटर है। तो समझ गए आप, ESOP में कंपनीज एक ESOP पूल बनाती है कि अर्ली एम्प्लॉयज़ को, अपनी टीम को जिताने के लिए वो क्या करे। ट्रेडिशनल कंपनीज क्या करती है, कैश बोनसेस देती है, परफॉर्मेंस रिवॉर्ड देती है, वेरिएबल पेमेंट देती है। स्टार्टअप्स क्या करती है, ESOPs Equity के फॉर्म में देती है कि कंपनी की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई, स्टॉक मार्केट में कभी वो लिस्ट हो गई या किसी ने आके खरीद लिया उस कंपनी के शेयर्स को, तो आपके शेयर्स का भी वैल्यू बढ़ेगा। जैसे कई सारे हमारे शेयर्स जो है, पेटीएम है, जोमैटो है, नाइका है, इनके जो अर्ली एम्प्लॉयज़ होंगे इन्हें ESOP मिला होगा और उन ESOP की वैल्यू आज बहुत ज़्यादा हो गई होगी। सो वो आगे जो हमारा मुर्गियों का फार्म बनने वाला है, जो ब्रेड का बादशाह, ऑमलेट का किंग हम बनने वाले हैं, उसमें से कुछ शेयर आपका भी होगा, क्योंकि आप हमारी कंपनी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहे थे हमें ज्वाइन करने के बाद। सो ये हुआ ESOP का फंडा। अब कुछ बातें मैंने आपको बताई थी कि जो आप Shark Tank से शायद ना सीखे, उसमें से एक बात तो थी यूनिट इकोनॉमिक्स की, दो बातें और जो है जो आपको शायद Shark Tank के डे टू डे कन्वर्सेशंस में ना पता चले। उसमें से पहला होता है लिक्विडिटी प्रेफरेंस। अब आप सोचिए कि मैंने आपसे दो करोड़ रुपए funding लिए, मेरी कंपनी का वैल्यू हो गया दस करोड़ रुपए।
आपके पास कंपनी के 20 परसेंट है, मेरे पास 80 परसेंट है। मैं कहता हूँ बस अब कंपनी चलाने का मन नहीं कर रहा है, मैं जो है ये दो करोड़ है ना, कंपनी में दो ही करोड़ है, बाकी सब धंधा बंद कर दिया मैंने। दो करोड़ में से अस्सी परसेंट मेरा, बीस परसेंट आपका, आप अपने चालीस लाख रखो, मैं रखता हूँ एक करोड़ साठ लाख और मैं अपने रास्ते, आप आपके रास्ते। ओके इन्वेस्टर बाबू मिलेंगे। क्या ऐसा हो सकता है? अगेन सोच लो, मेरे पास अस्सी परसेंट शेयर है कंपनी के, आपके पास बीस परसेंट शेयर है, इस कंपनी में जितनी वैल्यू है बीस परसेंट आपका है, अस्सी परसेंट मेरा है। ओके बाय। ऐसा नहीं होता है। एक टर्म होता है शेयर परचेज एग्रीमेंट में जिसे कहते हैं लिक्विडिटी प्रेफरेंस, कि अगर आप धंधा बंद करके पैसा लेके जाने की बात करोगे तो पहले इन्वेस्टर को उसका पैसा वापस मिलेगा। इन्वेस्टर ने जितना पैसा लगाया है वो पैसा उन्हें वापस मिलेगा, फिर कुछ बचा तो आपस में बटेगा, अस्सी ट्वेंटी जो भी रूल है उसमें। सो लिक्विडिटी प्रेफरेंस एक इंपॉर्टेंट टर्म होता है जो हर शेयर परचेज एग्रीमेंट में, हर funding के एग्रीमेंट में होता है, स्पेशली इस टाइप के जो आप shark Tank में देखते हैं। और दूसरी चीज, अरे यार ये startup फाउंडर की कंपनी तो लॉस कर रही है, इसने सौ करोड़ का बंगला खरीदा, ये तो बीएमडब्ल्यू में घूम रहा है भाई, अरे ये तो प्राइवेट फ्लाइट ले रहा है, चार्टर्ड प्लेन लेके घूम रहा है, ये वेट, इसके पास इतना पैसा आया कैसे? इसके पास पैसा आया कैसे? इसको सैलरी तो मिलती है मार्केट रेट से कम, कंपनी में funding आया, हमने समझा था कि पैसा तो गया कंपनी में, शेयर्स गए इन्वेस्टर के पास, तो ये भाई इतना पैसा ही पैसा कैसे कर रहा है? इसका जवाब होता है सेकेंडरीज। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आप startup फाउंडर भी है तो इस बात को समझिए। आप एक अच्छा startup बनाने के लिए, आप एक कंपनी को शुरू करके बहुत सालों तक उसे आगे ले जाने के लिए और किसी दिन शायद आईपीओ तक ले जाने के लिए दस बारह साल लगा देते हैं। इस दस बारह साल में भैया आप शुरू किए थे उनतीस साल के नौजवान से, अब आप इकतालीस हो गए, आपके दो बच्चे हैं, लाइफ कब जियोगे? तो आप क्या करते हो, जब बहुत बड़ी funding की राउंड होती है आपकी कंपनी में, कोई कहता है कि लो पचास करोड़ रुपए में लगाता हूँ, तो आप कहते हो देखो हम लोग है ना सैलरी भी ज़्यादा नहीं लेते, अठारह घंटे दिन का काम करते हैं, आप एक काम करो, आप दो सौ शेयर जो है कंपनी से खरीद लो, पच्चीस शेयर हमसे खरीद लो, तो आपके पचास में से जो भी है चालीस करोड़ कंपनी में जाएगा, दस करोड़ जो है हम फाउंडर्स को मिलेगा, तो हम हमारी लाइफ जिएंगे, कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे। इसे कहते हैं सेकेंडरीज। जब कई बार आप सुनते हो कि ये किसी बड़े startup में अर्ली एम्प्लॉय था और ये जो है बहुत अच्छे से आज जी रहा है अपनी लाइफ, क्योंकि उसके ESOPs को भी सेकेंडरीज के द्वारा खरीद लिया गया था। तो कई बार ESOPs को भी, अर्ली एम्प्लॉयज़ को भी बेनिफिट करने के लिए ESOPs को सेकेंडरीज में बेचा जाता है। तो दूसरी चीज़ होती है सेकेंडरीज। ये था स्टार्टअप्स का प्रैक्टिकल अंडरस्टैंडिंग आपके लिए। मैं वीडियोस बनाता हूँ आपके लिए जॉब्स के बारे में, इंटरव्यूज़ के बारे में, पर्सनालिटी के बारे में, अलग-अलग चीज़ों के बारे में। तो अगर आपको इन चीज़ों में इंटरेस्ट हो तो चैनल को प्लीज़ करिएगा subscribe. See you next time.